टू द पॉइंट आने के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि आज की जो क्लास रहेगी वो पूरा इंट्रोडक्शन बेस्ड क्लास है, जिसमें Genitics का पूरा सार एक बार बताना चाहता हूं मैं, इसलिए ताकि जितने लोग आज तक Genitics से डरते हुए आए हैं, इस प्लांट साइंस के ग्रुप के जो सब्जेक्ट्स हैं उससे डरते आए हैं, उसका डर पूरी तरीके से खत्म हो जाए। क्योंकि प्रॉब्लम कहाँ है आपको क्लियर समझ आएगा आज की क्लास में, ऐसा क्या जो है हम छोड़ रहे हैं जिसकी वजह से इस सब्जेक्ट से हम डरे हुए हैं। और ये सब्जेक्ट मुझे लगता है कि काफी आसान है, बस रीजन पता होना चाहिए कि हम क्यों पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो Genitics के क्लास को अपन शुरुआत करेंगे तो बेसिक से करेंगे। आपको पता है कि बेसिक सबसे पहले क्या आती है, Cell Biology आती है। ठीक है, जैसे कि आप अभी यहाँ पे देख रहे थे। तो देखिए, आप दुनिया की कोई भी चीज उठाओ, कोई मशीन उठाओ, मोबाइल उठाओ, लैपटॉप उठाओ, कोई बिल्डिंग उठाओ, हर एक चीज जो है छोटी छोटी आइडेंटिटीज से बनी हुई है। उन आइडेंटिटीज को अपन यूनिट बोल सकते हैं। उसी प्रकार एक कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, जीव जीव जंतु हो, या हमारे ह्यूमन की बात हो या प्लांट की बात हो, वो सब छोटे छोटे आइडेंटिटीज से बने हुए हैं जिसको अपन यूनिट बोल सकते हैं। ठीक है, जिसको यूनिट बोल सकते हैं। अब इसको बेसिक यूनिट बोला जाता है, किसको, जो सेल को। अब देखिए आगे हम बात करते हैं, आप ह्यूमन बॉडी को एग्जांपल लेकर के चलिए। ह्यूमन बॉडी के कोई भी एक अंग को लो, उस अंग को अगर आप छोटा थोड़ा सा भी कट करेंगे, कट करके अगर आप उसको माइक्रोस्कोप में देखने का प्रयास करेंगे तो आपको वहां पे इस तरीके से बिलियंस ऑफ सेल्स दिख जाएंगे, बिलियंस, करोड़ों अरबों सेल्स दिख जाएंगे, अरबों सेल्स। लेकिन ये अरबों सेल्स सबसे पहले हम सबको पता है कि हम एक सेल से बने हुए हैं, और वो एक सेल धीरे धीरे मल्टीप्लाई होकर के इस तरीके से बिलियंस ऑफ सेल्स बन जाते हैं और हमारी पूरी बॉडी बन जाती है। कैसे, उसको देखने का प्रयास करते हैं। आप सबको पता होगा कि ये ह्यूमन सेल है, ठीक है, इस तरीके से सेल दिखती है, और ये है प्लांट सेल। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर अगर हमारी पूरी बॉडी जो है छोटे छोटे सेल से मिलकर के बनी हुई, तो क्या ये सिर्फ इसी टाइप के सेल है जिससे मिलकर के बनी हुई? क्या इसी टाइप की सेल से हमारी पूरी बॉडी बनी हुई? अब सोच करके देखो, हमारा ब्रेन है, हमारा बोन्स है। अब बोन्स तो क्या है, हड्डी क्या है, बहुत हार्ड है, तो भाई ये कैसे हो सकता है कि ये सिमिलर, ये कैसे हो सकता है कि ये सिमिलर सेल से मिलकर के बने? आरबीसी, जब हम ब्लड सेल्स की बात करते हैं वो तो लिक्विड में मिलती, वो कैसे हो सकता है कि ऐसी सेल से मिलकर बनाए? बात यह है कि एक सेल की बेसिक स्ट्रक्चर देखें तो ये ऐसे दिखती है, और इसके अंदर पाए जाने वाले जो ऑर्गेनल्स हैं, अंग है, कोशिका के जो अंग हैं, वो इतने अंग है। अब क्या होगा, अब वो डिपेंड करेगा कि किस प्रकार का जो अंग हमारे बॉडी में बनना है या प्लांट के बॉडी में बनना है, उस हिसाब से उस सेल की क्या हो जाती है, संरचना हो जाती है। जैसे कि ह्यूमन में अगर हम मस्तिष्क की बात करें तो मस्तिष्क में कैसा सेल होना चाहिए? हम नर्व सेल की बात सुने हैं, क्लास छठवीं से देखते हैं, वो क्या ऐसे दिखता है? क्या वो ऐसे दिखता है? नहीं दिखता है। नर्व सेल्स कुछ इस तरीके से दिखती है। अगर हम बात करें लिवर सेल्स की, ऐसे दिखती है। अगर बात करें आरबीसी की तो ऐसे दिखती है, ठीक है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो किसी भी सेल की जो स्ट्रक्चर है वो डिपेंड करेगा कि वो क्या कार्य है, उसके फंक्शन के आधार पर उसकी स्ट्रक्चर बनती है। तो एक चीज यहाँ पे एक हमारा जो डाउट है वो क्लियर हो गया कि सेल एक जैसे नहीं होते। हमारे हर बॉडी पार्ट्स में सेल के स्ट्रक्चर उसके फंक्शन डिसाइड करता है, क्या फंक्शन करना है, उस फंक्शन के हिसाब से इसके अंदर के ऑर्गेनल्स भी होंगे। और ऐसा नहीं है कि ये सारे ऑर्गेनल जो अंग की बात कर रहे हैं, कोशिका के अंग की बात कर रहे हैं, वो सभी प्रकार के सेल्स में हो। नहीं, आरबीसी की बात करें, आरबीसी में कुछ नहीं होता। आरबीसी में कुछ छोटे छोटे कोशिकांग बस होते हैं, यहाँ पर न्यूक्लियस भी नहीं होता, ना तो माइटोकॉन्ड्रिया होता, कुछ नहीं होता। उसका आरबीसी का काम ही यह है कि ज्यादा से ज्यादा हम ऑक्सीजन को कैरी करके हम बॉडी के अंगों तक लेकर के जाएं। तो क्या जरूरत है बाकी सारी चीजों की? जरूरत ही नहीं है। तो क्या कर रहा है, फंक्शन के आधार पर उसका स्ट्रक्चर बन रहा है। क्लियर है? ठीक है। अब देखो अपन आगे बढ़ते हैं कि एक आपने ये वर्ड हमेशा सुना होगा, cell is the structural and functional unit of life. एक बात बोलो, यूनिट क्यों बोल रहे हैं? मैंने अभी जस्ट दिखाया कि एक सेल के अंदर बहुत सारे कोशिकांग हैं, अब यूनिट क्यों बोल रहे हैं? इसका क्लियर आंसर आप आज समझ लो। एक यूनिट मतलब एक सिंगल सेल की अपनी सेल्फ एग्जिस्टेंस होती है, मतलब अपने आप को वो सेल्फ जिंदा रख सकता है। जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी एक ऑर्गेनिज्म के अंदर में होती है, क्या क्या, रेस्पिरेशन, डाइजेशन, रिप्रोडक्शन, सर्कुलेशन, ठीक है, तो ये सारा काम एक सिंगल सेल कर सकता है। कैसे? बैक्टीरिया को तो जानते हैं, जिंदा रहता है ना, एक सेल है ना, वो है कि नहीं है? पैरामीशियम है, अमीबा है, ये सारे क्या है, सिंगल सेल ही है, जिंदा तो है ना। इसी वजह से अगर उसके अंदर के किसी भी एक अंग की बात करोगे, कोशिकांग की, तो वो अकेला एडजस्ट नहीं कर सकता, वो सर्वाइव नहीं कर सकता। इसी वजह से सेल को स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ बोलते हैं, ऐसा यूनिट जो अपना पूरा काम खुद कर सकता है। ठीक है, ओके। अब बात करते हैं कि structural and functional unit of life क्यों। अब बात करते हैं स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल। अब स्ट्रक्चर कैसे, स्ट्रक्चर कैसे, हमारी मसल्स आप देख रहे हो बनी किससे है, सेल से मिलकर के बनी हुई है। हमारी ब्लड क्या है, वो भी सेल है, मैंने पहले ही बताया। तो सीधी सी बात है, वो तो क्लियर हो गया कि स्ट्रक्चर किससे बनी हुई है। अब फंक्शन कैसे, फंक्शन कैसे। अभी यहाँ आ करके मैं फर्स्ट क्लास में पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, एनर्जी लग रही है, कहां से आएगी एनर्जी? कहां से आएगी एनर्जी? सेल में अंदर बैठे माइटोकॉन्ड्रिया से। अब माइटोकॉन्ड्रिया कहां पे है? सेल में है। पहला कार्य समझ आ गया। दूसरा चीज आप सोच करके देखो, मैं अभी यहां पर अगर मैं किसी वैज्ञानिक का नाम लूंगा या कुछ भी बताने की कोशिश करूंगा तो मेरे मस्तिष्क में स्टोर है, उसको मैं क्या करूंगा, सोचूंगा, वो फंक्शन होगा, ठीक है, प्रोसेस होगा, प्रोसेस होने के बाद मैं आप लोगों को बोलूंगा, ठीक है। तो सोचा कहां पे? सोचा दिमाग से। दिमाग में क्या? नर्व सेल। क्या टर्म आया? सेल टर्म आया। तो सीधी सी बात है कि स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ, इसी वजह से हम इसको बोल रहे हैं, सेल को बोल रहे हैं। अब देखो कैसे, आप ये एग्जांपल कई बार देखे भी होंगे कि आप सबको पता है कि जब एक घर की बात करते हैं तो घर किस किस चीजों से मिलकर बनती है। सबसे पहले ईंट है, बहुत सारे ईंट जब मिल जाते हैं तब एक दीवार बना देते हैं। अब एक दीवार से तो काम नहीं बनेगा, रूम तो बनेगा नहीं, बहुत सारे दीवार मिल करके एक रूम बना देते हैं और बहुत सारे रूम मिलकर के घर बना देते हैं। सेम उसी तरीके से अगर हम बात करें, सेल सबसे छोटी है यूनिट है, बहुत सारे सेल मिलकर के क्या बना देते हैं, टिश्यूज बना देते हैं, ऊतक बोलते हैं जिसको। और बहुत सारे टिश्यूज मिलकर के क्या बना देते हैं, कोई भी ऑर्गन बना देते हैं, कोई भी अंग को बना देते हैं। और बहुत सारे अंग मिलकर के क्या बनाते हैं, एक ऑर्गन सिस्टम बना देते हैं। और बहुत सारे सिस्टम मिलकर के एक पूरी ऑर्गेनिज्म को तैयार कर देते हैं, या ह्यूमन बोलो तो ह्यूमन बॉडी, प्लांट के केस में पूरी प्लांट बॉडी रेडी हो जाती है। कैसे? एग्जाम्पल यहाँ पर सब देख सकते हो, छोटे छोटे सेल्स हैं यहाँ पे, ये सेल्स मिलकर के टिश्यू बनाए और ये टिश्यू, बहुत सारे टिश्यू मिलकर के यहाँ पास एक अंग बना दी जिसको बोल रहे हैं अपन स्टमक। और ये क्या स्टमक से बस तुम्हारी पूरी डाइजेशन हो जाती है? नहीं होती ना भाई। तो स्टमक में बहुत सारी चीजें और चाहिए डाइजेस्टिव सिस्टम में। अब वो भी तो अंग है अलग अलग, और वो सारे अंग मिलकर के पूरी सिस्टम बना दिया। और पूरे सिस्टम बहुत सारे, एक सिर्फ डाइजेस्टिव से काम नहीं चलता आप लोगों का, आप लोगों को रिप्रोडक्टिव सिस्टम चाहिए, सर्कुलेटरी सिस्टम चाहिए, आपको पूरे सिस्टम मिल करके फिर बना देते हैं एक ऑर्गेनिज्म को। ठीक है, इतनी बात है। अब आप लोगों के मन में क्वेश्चंस आते रहने चाहिए। मैं आज बताने का सवाल यह है कि Genitics क्यों हम पढ़ते हैं, ये हमें पता होना चाहिए। हम प्लांट के केस में पढ़ते हैं ना सारी चीजें, प्लांट के केस में, तो ये सारी चीजें मैं अभी बताने का श्रेय ये है कि भाई पहले शुरुआती समझो, शुरू कहां से हो रही है चीजें। हम सोच करके देखें कि यार हमें बताया गया है कि 46 क्रोमोसोम ह्यूमन में, और हर एक प्लांट या कोई भी ऑर्गेनिज्म सब में एक फिक्स्ड नंबर ऑफ क्रोमोसोम होती है, और वही क्रोमोसोम मिलकर के पूरी उस जीव की पूरे बॉडी को बना देती है, प्लांट की पूरी बॉडी को बना देते हैं। हमने ये सुना है, कैसे सोचने का कभी प्रयास किए हैं क्या अपन? कभी भी कुछ भी इन्फेक्शन होता है, कोई बाहरी जो है इन्फेक्शन हमें जब कॉज करती है तो किस तरीके से हम बीमार पड़ जाते हैं, कभी सोचने का प्रयास किया? तो ये सारी चीजें इसके अंतर्गत आती है, यहीं से शुरुआत होती है। अब देखो एक बात बताओ, हमने बोला कि फंक्शन तो कौन कर रहा है, पूरा सेल कर रहा है हमारे कार्य, चाहे प्लांट का कार्य हो, प्लांट का क्या क्या कार्य है, वो जर्मिनेट हुआ, वो भी सेल का फंक्शन है। जर्मिनेशन होने के बाद वो क्या हुआ, धीरे धीरे बढ़ा, वो भी उसका काम है। अपने रूट सिस्टम से वो न्यूट्रिशंस एंड वाटर को एब्जॉर्ब किया, वो भी काम है। जाइलम एंड फ्लोएम के थ्रू वो बाकी प्लांट के सभी पार्ट्स तक पहुंचा, वो भी कार्य है। वो सब कार्य को पूरा सेल मिल करके कर रहा है। लेकिन हो कैसे रहा है? आपने, आप एक इमेजिन करो अपने दिमाग में, एक कोई भी आ, बोल सकते हो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जैसे कि कोई बिस्किट बनाने की कंपनी हो गई, ठीक है, मैगी बनाने की कंपनी हो गई, ठीक है, ये वर्क कैसे करते हैं? चार वर्कर आए, काम निपटा के चले गए। होता है क्या ऐसा? नहीं होता ना। कोई भी कंपनी हो, उस कंपनी का एक डायरेक्टर तो होता है, वो डायरेक्ट करता है ना, हाँ उसके पास फाइल है, हाँ भाई क्या क्या काम करना है इस कंपनी को चलाने के लिए, और उसी के अकॉर्डिंग काम होता है। कि ऐसा थोड़ी होता है आज मेरे दिमाग में ये आया तो मैं आज ये कर देता हूँ, आज बिस्किट बना देंगे कल मैगी बना देंगे, नहीं, फिक्स्ड होती है ना चीजें। सेम उसी तरीके से हम बात करते हैं। देखो मैं एग्जाम्पल देता हूँ, देखो एक सेल के अंदर क्या क्या चीजें होती है, कंपोनेंट्स, आप थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। एक हमारे पास न्यूक्लियस है, यहाँ पे क्या हो जाती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो जाती है, गोल्जी बॉडी हो जाती है, माइटोकॉन्ड्रिया हो जाती है, लाइसोसोम हो जाती है, वैक्यूल्स हो जाते हैं, ठीक है, सेंट्रियोल्स हो जाती हैं। ये है, ये क्या हो गया, अब समझो एक कंपनी है, ठीक है, manufacturing unit, Maggi manufacturing unit समझ लो आप लोग है। अब इसके अंदर जितने भी ऑर्गेनल्स दिख रहे हैं वो सब काम करने वाले क्या है, लेबर्स हैं, ठीक है, या बोल सकते हैं एम्प्लॉय है सारे, और ये बीच में बैठा हुआ डायरेक्टर है, ठीक है। लेकिन काम होता कैसे है इसको थोड़ा सा देखते हैं। हमने न्यूक्लियस मतलब केंद्रक, हमने बोला यही डायरेक्टर, ये बोलता है भाई साहब सेल में क्या होगा, उस सेल के अंदर क्या क्या फंक्शन होंगे, मेरे बिना कुछ भी चीज डिसाइड नहीं होगी, वो सारी डिसाइड मैं करूंगा। सेम एक कंपनी में भी होता है, बोलता है ना सीईओ, जो चीज अगर मैंने बोला नहीं वो कार्य हो जाएगा क्या वहां पे? नहीं होगा, हो ही नहीं सकता रेगुलेट। सेम उसी तरीके से एक सेल भी बिल्कुल एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की तरह ही है, ठीक है। यहां भी होता है न्यूक्लियस, वो बोलता है अपन है भाई, जो मैं बोलूंगा सेल के अंदर वही कार्य होगा, उसके सिवाय चाहे कोई भी ऑर्गेनल हो कुछ भी नहीं कर सकता जब तक मैं ना बोलूं, ठीक है। कैसे न्यूक्लियस दे दिया ऑर्डर। अब देखो सबसे पहले बात, अगर सेल वॉल की बात करते हैं, आप देखोगे कि कोई भी कंपनी इंडस्ट्री हो, सबसे बाहर में क्या होती है, बाउंड्रीज होती है। किस लिए होती है बाउंड्री, किस लिए होती है? ताकि उस कंपनी को या उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसको प्रोटेक्ट किया जा सकता है। ये सेम काम सेल वॉल करता है प्लांट में, एनिमल में नहीं होती है, प्लांट में काम करता है। पहला तो उसको शेप देने का काम करता है, ये भी करता है शेप देने का काम, और दूसरा प्रोटेक्ट करने का काम करता है प्लांट को, ये भी करता है प्रोटेक्ट करने का काम।
दूसरी बात करें सेल मेम्ब्रेन, जो कि प्लांट और एनिमल दोनों में भी होता है। सेल मेम्ब्रेन का काम क्या है? आपने सिक्योरिटी गार्ड को देखा होगा, अगर आप मूवी भी जाते हैं तो क्या होते हैं कि गार्ड होता है, गार्ड ही पहले चेक आपका अच्छे से तलाशी ले लेता है, फिर एंटर एंट्री देता है कि ऐसी दे देता है जा भाई। नहीं, सेल मेम्ब्रेन का सेम काम है, वो ऐसा काम करता है जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है। क्यों? सेल मेम्ब्रेन होती है क्या है? अब भाई बहुत सारे सेल मिलकर के काम कर रहे हैं आपस में, तो सीधी सी बात है एक सेल दूसरे से कम्युनिकेट करेगा, दूसरे तीसरे से करेगा, तीसरे चौथे से करेगा। अब डायरेक्टर है, डायरेक्टर जो डायरेक्ट चेयरमैन है वो सीईओ को बोलता है, सीईओ क्या बोलता है? मैनेजिंग डायरेक्टर को बोलता है, मैनेजिंग डायरेक्टर किसको बोलते हैं? बाकी जो डायरेक्टर्स होते हैं उनको। फिर वो क्या होती है? मार्केटिंग यूनिट्स, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में जो भी इंप्लॉइज हैं उन सबको बोलते हैं। तब जाकर के चीजें होती है ना, कोऑपरेशन में होती है ना चीजें, कोऑपरेशन में होती है कोई भी कंपनी का काम। सेम उसी तरीके से यहाँ भी होती है। तो सेकंड क्या है? सेल मेम्ब्रेन। तो जस्ट आप बोल सकते हो कि सबसे बाहरी जो कवच होती है। अब देखो ऑर्गेनेल्स में, आप अपने बॉडी को छू करके देखो, सेल वॉल बहुत हार्ड होता है, रिजिड स्ट्रक्चर होता है और डेड होता है वो, ठीक है। आप प्लांट को ऐसी थोड़ा मार करके देखो, लगेगा आपको? जितना जोर से आप प्लांट को मारते हो उतनी जोर से आप पहले अपने आप को मार के देखो, लगेगा क्या? क्यों नहीं लगेगा? लगेगा ना। लेकिन जितना रिजिड वो लगता है, हार्ड लगता है, क्या आपके बॉडी लगती है? नहीं लगती है ना, क्योंकि आपके में क्या सेल वॉल नहीं है। अब वो तो भाई प्लांट है, कोई भी आकर के काट के चला जाएगा, तुम्हें काट के कोई भी चला जाए तुम अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो ना, ठीक है, प्लांट नहीं कर सकता। इसी वजह से आप समझ सकते हो नेचुरली कुदरत ने उसको क्या दिया, सेल वॉल दिया कि अपना रक्षा वो खुद कर सकता है, ठीक है। बात आती है सेल मेम्ब्रेन की। सेल मेम्ब्रेन क्या करता है? एक सिक्योरिटी गार्ड की तरह काम करता है कि दूसरे सेल ने क्या कंपोनेंट्स उसने भेजा है, क्या सब्सटेंस उसने भेजा है, पहले चेक तो करो, उसके बाद सेल के अंदर मैं एंट्री दूंगा। इसी वजह से ये सेलेक्टिव परमिएबल होता है, सेलेक्टेड लोगों को ही अंदर आने देता है, तो ये गार्ड की तरह काम करता है। नेक्स्ट क्या है? अब बात आती है न्यूक्लियस। न्यूक्लियस क्या बोलता है? न्यूक्लियस को भी आप डी आप चाहे देखो अब यहाँ पास मैंने न्यूक्लियस ऑलरेडी बता दिया, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर आती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब उस कंपनी में सबसे बड़ी चीज जो क्या होती है स्ट्रक्चर के हिसाब से, वो क्या होती है? मैन्युफैक्चर करने वाली मशीन, जो चीजें बनाती है, प्रोडक्ट को बनाती है। रॉ मटेरियल उसको दिए, वो रॉ मटेरियल से वो क्या करेगा, वो रॉ मटेरियल से क्या करेगा, कोई भी प्रोडक्ट को बना देता है। आप मैगी बनाने के लिए आटा लगा, जो भी चीजें लगी, सामान अपन दे दिए, अरे भाई लो आप बना करके दो। तो जो सबसे ज्यादा जो बड़ी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होती है, जो प्रोसेस करती है, चाहे आटा गूंथने का काम हो, उसको स्ट्रक्चर देने का काम हो, शेप देने का काम हो, करता है, सेम उसी तरीके से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम काम करता है। ये ऐसा आ, बोल सकते हैं मशीन है जिसमें लगभग तक जितनी आ, बोल सकते हो कि जो चीजें बनती है, ज्यादातर इसका ही रोल होता है बनाने में। कोई भी आप एलिमेंट को बोलोगे, आपको बनाने में काम किसका रहता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। अब इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के उसमें चिपका रहता है राइबोसोम, जो हम आगे बाद में पढ़ेंगे। वो राइबोसोम क्या करता है, अब बहुत बड़ी यूनिट में छोटी छोटी यूनिट्स होती हैं अलग अलग चीजों को बनाने के लिए, तो एक राइबोसोम भी होता है, राइबोसोम प्रोटीन बनाने का काम करता है। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ भी प्रोसेस हो रही है। फिर आती है गोल्जी अपरेटस। अब बात बताओ, बस मैगी आ गया आपके पास बन करके, उसको बेचने तो नहीं चले जाओगे, पैक करोगे, पैकेजिंग करोगे, उसके बाद ट्रांसपोर्ट होगा कि अपने आप आ जाएगा तुम्हारे पास? नहीं होगा ना, ट्रांसपोर्ट होगा ना। उसी तरीके से गोल्जी अपरेटस क्या करता है, देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो भी सामान आता है उसको इसी तरीके से इसको प्रोसेस करता है। देखो यहाँ से पैकेजिंग कर रहा है और पैकेजिंग करके ला करके ट्रांसपोर्ट करने के लिए रेडी कर रहा है, कर रहा है रेडी। सेम उसी तरीके से यहाँ भी हो रहा है। देखो भाई वो आया सामान, सामान को पैक किया और चलो भाई ट्रांसपोर्ट के लिए पर रेडी हो गया, हो गया। उसी प्रकार उसके बाद क्या होती है, लाइसो, लाइसोसोम। अब भाई सारी की सारी चीजें यूज नहीं हो जाती कोई भी कंपनी में, हो जाती है नहीं होती, रॉ मटेरियल होती है, गार्बेज होती है, उसको दूसरी जगह ले जा करके छोड़ना रहता है। सेम उसी तरीके से यहाँ भी होनी चाहिए ना, होनी चाहिए, होती है लाइसोसोम। ये क्या करता है, ये भी जितना भी गार्बेज होता है सेल के अंदर, अब इतना सारा चीज हो रहा है यार, तुम डाइजेशन तुम कर रहे हो, सो भी कर रहे हो, तुम भी तो बहुत सारी चीजें एक्सक्रीशन करते हो ना, तो एक सेल भी तो करेगा, वो सारे काम को जो है गार्बेज कलेक्ट करने का काम ये कर देता है, इसी वजह से इसको गार्बेज कलेक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद वैक्यूल्स होती है, वैक्यूल्स प्लांट में होती है, एनिमल सेल्स में तो नहीं होती है, लेकिन ये दो प्रकार का काम करता है। ये क्या करता है, स्टोर, फूड स्टोर करने का काम करता है। कई प्रकार के जो ऑर्गेनिज्म होती है उसमें क्या करता है, ये फूड को स्टोर करने का, का भी काम करता है, और बहुत सारी चीजों को क्या है, कलेक्ट करने का काम करता है। जैसे कि एक तो फूड स्टोरेज हो गया, और एक गार्बेज कलेक्टर का काम भी ये भी करता है। जो भी ऐसी जो अभी अननेसेसरी चीजें हैं उसको स्टोर करके अभी रखने का काम ये भी करता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर स्टोरेज रूम है, जब जरूरत पड़ा तो अपन यूज कर लेंगे, ठीक है, ओके। फिर आगे आता है क्या, साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म आप बोल सकते हो इसको, इसको फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ कहते हैं, ठीक है। आप एक सिंपल समझ लो कि एक सामान जब लाते हो आप लोग, या मंगा अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से जब ऑर्डर करते हो, वो बस सामान को भेज नहीं देता है, वो प्रॉपर पैक करता है, रैप करता है, ठीक है। जो बबल रैपर्स होते हैं उसमें रैप करता है उसको, थर्माकोल्स होते हैं जहां जहां थर्माकोल्स रख, ताकि वो डैमेज ना हो। सेम उसी तरीके से आप सिर्फ एक थैली में न्यूक्लियस डाल दो, लाइसोसोम डाल दो, सब चीजें डाल दो और उसके बाद छोड़ दो, तो वो तो भाई एक तो आपस में टक्कर खा करके तो वैसे खत्म हो जाएंगे। लेकिन अगर उसके अंदर अगर अपन क्या डाल दें, जो मैंने पैकेजिंग के लिए क्या डाल दें, बबल रैपर्स, थर्माकोल्स, सारी चीजें डालते हैं। उसी प्रकार इसमें लिक्विड रहती है, प्लाज्मा, साइटोप्लाज्म। प्लाज्मा कहीं भी टर्म आया उसका मतलब यही हो जाता है द्रव्य। कहीं भी प्लाज्मा आप टर्म सुन रहे हो उसका मतलब ही हो जाता है टर्म। जैसे कि ब्लड में भी होती है ना प्लाज्मा, वो क्या है, वो भी द्रव्य है। तो कहीं भी प्लाज्मा टर्म आया मतलब वो द्रव्य की बात हो रही है। अब ये द्रव्य अगर इस सेल के अंदर भर गया तो वो सेल अब सुरक्षित है, ठीक है। आपस में टकराएँगे भी तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा ऑर्गेनल्स, ठीक है। अब एक बात बताओ, सबसे इंपॉर्टेंट क्या होती है किसी भी इंडस्ट्री में, क्या होती है? हम्म, और भी ज्यादा, न्यूक्लियस तो हो गया, वो डायरेक्टर है, ठीक है, और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिसिटी। बिना इलेक्ट्रिसिटी के कोई भी मशीन नहीं चलने वाला है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो, ये तो हो गई क्लोरोप्लास्ट। बात करते हैं यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया की। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या करती है, वो जिस प्रकार कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है उसको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो आपके सेल के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया होती है, वो एनर्जी देने का काम करता है सेल को। सिंपल सा चीज, इतना सा काम है। अब इसको हम धीरे-धीरे इस तरीके से पढ़ने वाले हैं कि मुझे नहीं लगता कि Cell Biology हो चाहे Genitics हो, कोई भी चीज जो आपको समझ नहीं आएगा। मैं बहुत बढ़िया स्लाइड्स आप लोगों के लिए रेडी लेकर, रेडी करके लेकर के आऊँगा, जहाँ पे सिर्फ टेक्सचर टेक्स्ट नहीं होंगे कि सिर्फ लिखी हुई चीजें नहीं होंगे, चीजें ज्यादा ये रहेगी कि आप जिसको देख करके चीजों इमेजिन कर पाओ, समझ पाओ, वो चीजें ज्यादा रहेंगी, ठीक है। और उसी तरीके से मैंने चीजें रेडी किया है। अब थोड़ा सा और बात कर लेते हैं आगे। होपफुली इतना आप लोगों को बेसिक है, अभी उतना ज्यादा समझना भी नहीं है, जितना हमें बेसिक समझना था हमने अभी उतना समझा है। देखो अब एक आप लोगों के मन में एक सवाल आना चाहिए। सवाल क्या है कि भाई हमारी बॉडी जो है, आपने इतनी सारी चीजें बना दी, अब बनती कैसे है? एक बार थोड़ा ये अगर समझ आ जाए तो मजा आ जाए। मतलब कहने का मतलब ये है कि हम क्या सोचते हैं, देखो हमने हमेशा से ये सुना है, यहाँ पर एक स्लाइड होगा, हाँ देखो ये स्लाइड देखो, आप सबने हमेशा से सुना है कि ये जो, ठीक है, आपने हमेशा से सुना है कि ह्यूमन के अंदर 46 क्रोमोसोम होती है। आपने ये सुना है कि 46 क्रोमोसोम मिल करके हमारी पूरी बॉडी को बनाती भी है, और जितना फंक्शन है, चाहे मेरे बोलने से लेकर के, गाना गुनगुनाने से लेकर के, डांस करने से लेकर के, खाना खाने के लिए रेडी होने से लेकर के, हर चीज की फंक्शन इस 46 क्रोमोसोम डिसाइड करती है। मतलब कमाल की बात हो गई ना, 46 क्रोमोसोम कैसे पॉसिबल कैसे है? ये तो सिर्फ क्रोमोसोम है, यहाँ पे पड़ा कैसे, वो कैसे बोल रहा है, बोलना भाई बोल, वो कैसे बोल रहा है चलना भाई तो चल, वो कैसे बोल रहा है किसी चीज को उठाना भाई, कैसे पॉसिबल है? या फिर ये कैसे बोल दे रहा है कि जब हमारी, जब हम बर्थ लेते हैं, बर्थ से पहले हमारी काफी सारे अंग लगभग बन जाते हैं, 90% अंग, तो कैसे ये छियालीस क्रोमोसोम एक सिंपल छोटा सा सेल होता है, वो कैसे डिसाइड करता है कि सारे अंग बनेंगे? थोड़ा सा है पता है आप लोगों को? तो मैं थोड़ा सा डिटेल में जाता हूँ। देखो, आप एक घर को सोचो, घर कैसे बनता है, घर को बनाने में क्या क्या चीजें लगती है। ईंटें लगते हैं, सीमेंट, कंक्रीट, सैंड्स और ये छड़, ग्लासेस, सब सब चीजें लगती है। आपके बॉडी किन किन चीजों से मिल करके बनी है, बस एक बार सोचो। अगर कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, लिपिड है, क्या है इसमें? इसको और तोड़ेंगे तो इसके अंदर क्या क्या एलिमेंट्स मिलते हैं? कार्बोहाइड्रेट क्या मिलेगा इसमें? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, प्रोटीन को और मिला लो, क्या मिल जाएगा? नाइट्रोजन। आपकी बोन्स किससे बनी हुई बोलते हैं? कैल्शियम। ये चर्बी की बात करते हैं, फैट, जो कि मेरे में नहीं है, किससे बनी हुई है? सब फैट है। इसमें भी कौन से एलिमेंट्स होंगे? तो ये सारी चीजें किससे बनी हुई? अब ओवरऑल बोले तो carbohydrate, fat, lipid and protein बनी हुई है। अब एक क्वेश्चन आप सभी से है जो देख रहे हैं अभी जूम पे, आप एक अपने मन में सोचिए, अभी तो आप लोगों को म्यूट किया गया है, आप लोग एक बात बताइए, अभी अनम्यूट मत करिएगा ना, ठीक है, लास्ट में एक बात बताइए, आपकी पूरी बॉडी की बिल्डिंग ब्लॉक्स में, चाहे प्लांट हो चाहे कोई भी हो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जिसको बिल्डिंग ब्लॉक बोलते हैं वो क्या है? अभी इतने सारे हम बातें किए ना, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर, है ना, अपन कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, बहुत सारी चीजें बातें कर रहे हैं ना, इससे मिलकर के बनी हुई हैं, और उन सबसे मिलकर के प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट, लिपिड, ये सारी चीजें बनी हुई बोल रहे हैं। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जिसको बॉडी का बिल्डिंग ब्लॉक बोल सकते हैं। कैसे बिल्डिंग ब्लॉक? जब घर बनती है तो सबसे पहले ईंट रखे जाते हैं ना, तो वो ईंट ऐसा क्या है? बाकी छबाई उबाई तो बाद में होती है, पहले ईंट रखे जाते हैं ना, क्या है आंसर? अगर तुम लोग जानते हो तो बताओ। हम्म, प्रोटीन, एग्जैक्टली प्रोटीन है, प्रोटीन ही है। तो एक बार थोड़ा सा बना करके देखेंगे, एक दीवार बना लेते हैं, घर बाद में बनाएंगे, दीवार बना करके देखें, चलो देखते हैं। ये हमारी ह्यूमन बॉडी है, ठीक है। अब देखो, उससे पहले मैं आगे बताऊं, उससे पहले आप लोग देखिए, ये हमारे पास न्यूक्लियस, हमने देखा कि ये बोल रहे हैं ना कि मेरे पास, अपने पास छियालीस क्रोमोसोम मेरे अंदर है, क्योंकि जो डायरेक्टर बोलता है ना, फाइल्स मेरे पास है, क्या क्या लिखा हुआ डायरेक्टर बोलता है, सेम उसी तरीके से न्यूक्लियस के अंदर होती है छियालीस क्रोमोसोम। अब हमेशा मैंने बताया, मैंने अभी भी थोड़ी देर पहले बताया, छियालीस क्रोमोसोम पूरी चीजें डिसाइड कर रही, कार से लेकर के बॉडी के स्ट्रक्चर तक सब डिसाइड कर रही, ये कर रही है। थोड़ा इसको देखें कहां से डिसाइड हो रही है भाई साहब, कहां से कर रहे हैं, थोड़ा देखते हैं इसके अंदर है क्या है।
डीएनए या क्रोमोसोम बोलते हैं। लेकिन ये सबसे पहले जो जिस अवस्था में होती है उसको बोलते हैं क्या? क्रोमेटिन। ठीक है, अब क्रोमेटिन चाहे क्रोमोसोम चाहे डीएनए, तीनों एक चीज है। आप छोटे होते हो तो बच्चे बच्चे ही बोलते हैं ना, थोड़ा बड़े हो जाते किशोर बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। उसके बाद आप यंग हो जाते हो, जवान हो जाते हो। हर एज में आपको अलग अलग हो गया, जवान आदमी है बोलते हैं, ठीक है, बच्चा आदमी तो नहीं, बच्चा है नहीं बोलते ना, जवान का जवान। हर स्टेज में इसका भी नाम होता है, किसका? क्रोमोसोम का, ठीक है। जब ये धागे जैसा पड़ा रहता है न्यूक्लियस में तब उसको क्रोमेटिन बोल देते हैं। जब वो गुच्छे में आ जाता है, कंडेंस्ड हो जाता है, तब क्रोमोसोम बोल देते हैं। और जब इसको हम जूम करके देखते हैं तब उसके अंदर कुछ और दिखती है। थोड़ा सा ट्राई करेंगे देखने का, ट्राई करते हैं। देखो हमारे अंदर ये हो गई, ये हमारा सेल है, इस सेल के अंदर ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अंदर हमारे पास ये टोटल 46 क्या है, क्रोमोसोम है, ठीक है। अब इसमें से मैं एक क्रोमोसोम के यहाँ पे या क्रोमेटिन को यहाँ पे उठा करके लेकर के आता हूँ, आगे लेके रखे आगे, क्लियर है। अब मैं बोलता हूँ भाई साहब आप बोले ये क्रोमोसोम है या डीएनए है, अपन को तो दिख नहीं रहा है, जरा दिखाओ। अपन क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा जूम करेंगे, जूम करेंगे तो क्या दिखेगा, ये देखो बॉल्स दिख रहे हैं, बिट्स बोल सकते हैं जिसको, बॉल्स दिख रहे हैं, और उसके साथ साथ अरे ये धागा भी दिख रहा है, दिख रहा है, अच्छा, लेकिन अभी भी क्रोमोसोम तो दिखा नहीं है, ठीक है। अब ये है, वैसे तो ये प्रोटीन है, हिस्टोन प्रोटीन, ठीक है, जो आठ होता है जिसको ऑक्टोमर बोलते हैं, इसके बारे में बाद में बताऊंगा हम जब, अ, क्रोमोसोम के बारे में पढ़ेंगे। अब बात यह है, देखो एक काम करते हैं, मैं बोलता हूं कि ये वाला हिस्सा ये लपेटाया हुआ है पूरा रस्सी इस बॉल के साथ, देखो इस तरीके से लपेटाया हुआ है। अब मैं बोलता हूं कि ये वाला रस्सी, ये वाला पोर्शन थोड़ा और जूम करते हैं, करें जूम, अच्छा इसको थोड़ा सा और जूम करें तब आपको दिख जाती है ये कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर डीएनए, ठीक है। अब हमें दिखा डीएनए। अब आप सबको पता होगा कि हम बोलते हैं कि वाकई क्रोमोसोम तो डिसाइड करता है कि क्या हमारी बॉडी बनेगी, फंक्शन होगी, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है क्रोमोसोम के अंदर बैठा हुआ जीन डिसाइड करता है कि हम, अ, एक्चुअल में हमारा आंख कैसा होगा, हमारा कलर कैसा होगा, वो सारी चीजें जो कोडिंग होती है वो कहाँ पे होती है, जीन में होती है। अ, कहाँ होती है, जीन में होती है। और जीन कहाँ पे बैठा है, क्रोमोसोम पे बैठा हुआ है या डीएनए पे बैठा हुआ है। अब आप सबको मैं एक क्वेश्चन करता हूं, आप लोग अपने मन में सोच करके देखिएगा कि जीन कहाँ पे प्रेजेंट होता है। ये एक बेसिक क्वेश्चन है, जीन कहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो आप लोग बोलोगे सेल के अंदर हो सकता है, ये भी आंसर ट्रू है। सेल में कहाँ है, न्यूक्लियस के अंदर। न्यूक्लियस में कहाँ है, तो क्रोमोसोम के अंदर। क्रोमोसोम में कहाँ है, सर डीएनए में होगा। और डीएनए में कहाँ है, जीन दिखाओ तो सही पहले।
जीन दिखाओ तो सही पहले। अब बोलोगे सर जीन ऐसा कुछ लग रहा है, कोई बैठा होगा, कोई बीट टाइप का ऐसा, यही होगा, यही यही जीन होगा, ऐसा हमें लगता है जनरली बहुत लोगों को। लेकिन जिनको पता होगा वो अच्छे से जानते हैं कि जीन कहीं एक स्पेसिफिक जगह पे ऐसे नहीं होती है। कोई ऐसा सेगमेंट जो किसी प्रोटीन को कोड करता है। आप लोग कोड जैसे कि मोबाइल चलाते हो तो आप कोई भी ऐप चला रहे हो, igkv का ऐप चलाते हो, igkv की ऐप में सबसे पहले जो डैशबोर्ड होती है वहां पे ऊपर में तुम्हारा नाम लिखा रहेगा, उसके नीचे में तुम्हारा रोल नंबर लिखा रहेगा। वो चीज अपने आप आ गई है, ऐसी लिख देते हैं यहाँ पे फलाना और उसके बाद इसका रोल नंबर, नहीं होती है, उसके पीछे कोडिंग हुई हुई है। अब वो कोड जब समझने की जाने की कोशिश करोगे ना, ऐसे नहीं समझ आने वाला है, बिल्कुल नहीं समझ। इतनी इतनी रद्दी कोडिंग होती है, ऐसा लिखावट होता है जिसको तुम कभी समझ ही नहीं पाओगे जब तक उसको समझने का प्रयास ना करो, ठीक है। सेम उसी तरीके से इसके अंदर कोडिंग होती है। अब ये कोड क्या करता है, डीएनए का कोई ऐसा सेगमेंट जो किसी प्रोटीन को कोड करता है उसको अपन क्या बोलेंगे, जीन बोलेंगे। अगर लिखना है उसको लिख सकते हैं, ठीक है। डीएनए का कोई ऐसा सेगमेंट जो किसी प्रोटीन को कोड करता है उसको क्या बोलेंगे, जीन बोलते हैं। अब प्रोटीन को क्यों कोड कर रहा है, अब प्रोटीन को क्यों कोड कर रहा है, अब मैंने कुछ देर पहले बताया हमारे बॉडी का बिल्डिंग ब्लॉक ईंट कौन है, ईंट कौन है, प्रोटीन है। तो यहां पे लिखा हुआ है उसका कोड, यहां से बनती है हमारी बॉडी। और प्रोटीन सिर्फ हमारे स्ट्रक्चर को बिल्डिंग ब्लॉक बनाने का काम नहीं कर रहा, हर जगह प्रोटीन मिल जाएगा तुम्हें, हर जगह लिपिड्स मिल जाएगा, क्योंकि यही सारी चीजें मिल करके आपकी क्या करती हैं, कार्य को करते स्ट्रक्चर बनाती है। अब उसके जैसा तुम्हारा स्ट्रक्चर चाहिए उस हिसाब से उसका प्रोटीन रहेगा। प्रोटीन का कोई एक टाइप नहीं है। जब आप biochemistry पढ़ोगे तो आपको समझ आएगा, प्रोटीन की पूरी क्लासिफिकेशंस पढ़ोगे, है ना, कार्बोहाइड्रेट पढ़ोगे आप, पूरा फैट लिपिड सब पढ़ोगे, तब आपको समझ आएगा, समझ आएगा कितनी कॉम्प्लेक्स चीज है, ठीक है। तो इस तरीके से होती है। अब इसको मैं और थोड़ा सा डिटेल जा सकता हूं, लेकिन अभी इससे ज्यादा डिटेल बताया, ये सिर्फ इंट्रोडक्टरी क्लास था, तो क्या हो जाएगा, वो थोड़ा सा ज्यादा हो जाएगा, डेप्थ हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार उसको अनम्यूट कर दीजिएगा, ठीक है। मुझे लगा क्लास थोड़ा लंबा हो गया होगा, लेकिन उतना लंबा नहीं हुआ अभी क्लास, ठीक है। अपन आज की इंट्रोडक्टरी क्लास अपन यहीं तक रखते हैं, या अपन थोड़ा और आगे बढ़े, और आगे बढ़े राम सर, थोड़ा और बढ़ते हैं, ठीक है। चलो एक बार उन्हीं से पूछ लो सबसे, एक बार अनम्यूट करो। हेलो, आवाज आ रही है आप लोगों को?
हम्म, एक सेकेंड, जूम ओपन करना। हाँ, अलाउ पार्टिसिपेंट टू अनम्यूट। चलो ठीक है, ओके। आप सबको आवाज आ रही है ना?
Yes sir.
ओके। अ, अभी तक की जो चीजें मैंने बताया उतना उतना समझ आया?
Yes sir.
ओके चलिए ठीक है, और आगे बढ़ें थोड़ा या थोड़ा सा जो भी मुझे कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों को बतानी है जो हो सकता है आप लोगों के लिए आ, ऐसा काम कर जाए जो अभी एग्जाम क्वालिफिकेशंस करनी है। Not about the classes, मैं अबाउट द क्लास के बारे में नहीं बताने वाला हूँ, मैं कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूँ जो हो सकता है आपके पढ़ाई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाए। ठीक है, तो क्लास यहाँ पे आज का अपन अ, करें समराइज कि अपन और आगे थोड़ा पढ़ते हैं।
Okay sir.
बताओ जल्दी बताओ।
Yes sir, बता दीजिए आगे।
अच्छा ओके ठीक है। आज ना अ, दोपहर की बात है, मैंने एक मीम देखा, ठीक है, और मीम क्या रील देखा, रील वो एक मीम की तरह था, ठीक है। उसमें क्या दिखाया, फास्ट एंड फ्यूरियस का एक सीन दिखाया। उस फास्ट एंड फ्यूरियस के एक सीन में क्या था कि बहुत ज्यादा स्पीड से, बहुत ज्यादा स्पीड से कोई बंदा एकदम बाइक चला रहा है बहुत ज्यादा, और वो ट्रक के बीच से वो सोचता है कि मैं क्रॉस कर लूँगा, और वो क्रॉस कर भी जाता है। मूवीज में होती है ऐसी। उस मीम में क्या बना होगा, उस मीम में लिखा हुआ था, एक बार मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाने के बाद, क्या लिखा था, अगर किसी टॉपिक में मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाने के बाद मैं किस तरीके से बिहेव करता हूं, ऐसे कि अपन कितनों प्रॉब्लम आए, कितनों भी बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम आए, उसको अपन क्या कर लेंगे, पार कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, और आप लोग जो भी देख रहे हो उसमें सबको मैं बताना चाहूँगा कि सिर्फ और सिर्फ रट लेने से आज तक किसका भला हुआ है, बीएससी वालों का, सेमेस्टर एग्जाम का। लेकिन कोई भी Compitative Exams है तो क्या हो पाया है, लगता है तुम्हें? By luck, by luck, luck अगर हो तो हो सकता है, अगर लक है तो हो सकता है। और हम सब क्या कर रहे हैं आज, हम सब क्या कर रहे हैं, जो शिद्दत से पढ़ाई करने वाले प्लांट साइंस की जो तैयारी, मतलब जो जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं, उनको जाकर के पूछो, या वो इंसान जो टॉप करना चाहता है, एनी हाउ हमें जो है, जो टॉपर्स हैं, स्मार्ट पर्सन है, स्मार्ट स्टूडेंट्स हैं, उनको जाकर के पूछो, क्या वो एक बुक उठा करके सिर्फ रटने का काम कर रहे हैं? उनका, उनका नहीं होगा। वो उनको खाली सड़क में भी अगर दौड़ा दोगे ना तो लगेगा कि गिर जाएँगे।
हमेशा लगेगा इनसिक्योरिटी, ठीक है। तो ये चीजें होती है, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाने के बाद ही लगता है कि अपन कोई भी जंग अपन जीत करके आ जाएँगे। बात वही है, आप लोग कर क्या रहे हो। मैं बहुत समय से ये चीज आकर के खुल के बात करने, करना चाहता था, यूट्यूब पे या जैसा भी रहे, कि जब भी कोई स्टूडेंट का कॉल आता है तो मैं उनको ये चीज जरूर समझाने का प्रयास करता हूँ कि यार एक बात बताओ, आप क्या 100 लोगों से कॉम्पीट कर रहे हो या 500 लोगों से कॉम्पीट कर रहे हो कि बाई लक आपका हो जाएगा कि आपने आ, जो बुक में लिखी हुई है 500 पेज का बुक है या 400 पेज का बुक है या किसी भी टीचर का लिखाया हुआ चीज है कि आपने 400 पेजेस में लिख लिया, extension का 4 क्लास में जितना लिखाया गया आपने लिख लिया, AGRONOMY में 7 क्लास 10 क्लास में जितना लिखाया गया लिख लिया। ऐसे कैसे सोच कैसे लेते हो आप लोग कि इतना बस पढ़े और हो जाएगा आप लोगों का काम? डर नहीं लगता क्या? या सिर्फ टेम्पररी है कि दिलाना है तो चलो इतना पढ़ के दिला लेते हैं, बाई लक लगना रहेगा तो लग जाएगा। अरे भाई अगर ऐसा ही है, अगर इस चीज के लिए क्लास ज्वाइन कर रहे हो तो NOTESCULTURE आज तक कभी ऐसा नहीं पढ़ाया है। आप जा करके 2021 से लेकर के बैच देख लो, 3 बैच हो चुकी है, तीनों बैच की पूरी क्लासेस आप छानबीन कर लो, हर क्लासेस में बहुत डेप्थ हम, हम जा करके पढ़ाए और पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं, जितना कॉन्सेप्ट क्लियर हो सकता है वो किए हैं। क्यों किए हैं वापस? चाहते थे तो हम भी अपना, चलो भाई सात, सात क्लास में सात, सात क्लास टीचर की पेमेंट कितनी होती है, 7 क्लास का पेमेंट करना है, बात खत्म। क्यों उसको अपन 40 40 50 क्लास का पेमेंट कर रहे हैं? क्या पड़ी हमें? इसलिए ताकि कॉन्सेप्ट पे हम जा रहे हैं, ना करके चलो लिखाना तो वो तो है, तो चलो ना कोई भी बुक उठा करके लिख देते हैं ना यार। अगर कोई कोचिंग सेंटर 4 दिन में आपको extension खत्म करा करके दे रहा है, 7 दिन में अगर AGRONOMY खत्म करा करके दे रहा है, लिखवा करके दे रहा है रटने के लिए, तो उससे बेहतर ये नहीं है कि आप नेमरा सुंडा बुक उठा लो या कोई और बुक उठा लो और उसमें 500-600 पेज की बुके, बुक्स जिसको इतने गजब के टीचर्स लिखे हुए हैं उसको आप लोग रट लो, और आप बाई लक अगर आजमाना है तो उसको ट्राई कर लो। किसमें ज्यादा आपका लक काम आएगा? आप उस बुक को ट्राई करो ना यार, कहाँ कहाँ पे पड़े हुए हो। लेकिन अगर शिद्दत से चाहिए ही चाहिए तो लक काम नहीं आएगा। अगर आपको सिर्फ ये रटना काम नहीं आएगा, you will have to clear your concept, और वो भी डेप्थ कॉन्सेप्ट। आज ये चीजें बताने का, इतनी सारी चीजें बताने का, और पीपीटी में मैंने इतनी छोटी छोटी चीजें डाले, जो अपने मैंने आपको क्लियर करने के लिए जो चीजें इमेजेस जो बोल सकते हैं वीडियोस में मैंने डाली हुई है, एनिमेशंस डाली हुई है, इसका पर्पस यही है कि अपन बेसिक से बात करें, और इतनी बेसिक से कि हो सकता है यार मेरा आज फर्स्ट क्लास है, पॉसिबिलिटी है कि मैं भी थोड़ा सा हेजिटेट हूँ, कभी मैंने पढ़ाया नहीं है, बट फाइनली मैं इसलिए आया हूँ सामने कि मैं चाहता हूं कि आपको उस लेवल पर पढ़ाऊं। इलेवन ट्वेल्थ में जो बच्चे Agriculture लिए हैं और वो आज तक साइंस ग्रुप से भागते हैं, मैं चाहता हूं कि मैं उन बच्चों को टारगेट करूं, और वो लोग हैं, वो हैं स्मार्ट, बस उनको जरूरत है तो वो चीज की जो टीचर्स नहीं समझ पा रहे हैं, जो टॉपर्स नहीं समझ पा रहे हैं। जनरली पढ़ाने कौन आते हैं? टॉपर्स आते हैं। वो टॉपर्स उस चीज को नहीं समझ पा रहे हैं कि जो बाकी बच्चे 80% बच्चे कहाँ पे मार खा रहे हैं, उस चीज को वो आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं, और वो चीज मुझे पता है। फाइनली मेरे यहाँ आकर के पढ़ाने का ये रीजन यही है कि हम उस चीज को आइडेंटिफाई करके हमेशा से रखे हुए हैं, और मैं यही चीज पे बात करता हूँ, तो ये चीज मैं क्लियर करूं। और हमारी क्लासेस वैसे ही होगी जैसा हम ऐसा हमेशा होती आ रही है, अपडेट करेंगे चीजों को जितना हो सकता है और बेहतर करने का।